जय हिंद साथियों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर प्रोग्राम में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि इसी प्रकार आप अपनी निरंतरता बरकरार रखे हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं और अपने उद्देश्य के प्रति जो कि छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर का पोस्ट है उस पर बिल्कुल समर्पित है। तो सारी भावनाओं को जो है हम किससे रिलेट करते हैं, छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर से। तो आइए पहले एक शुभ विचार पे चर्चा करें, देन उसके बाद हम अपना सत्र चालू करेंगे। और जो बच्चा पहली बार इस वीडियो में आया है उससे मैं निवेदन करूंगा कि वो चैनल को सब्सक्राइब करे, देन बेल आइकॉन दबाए ताकि उसे नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। तो आइए देखें कि हमारे पास दो रास्ते हैं, या तो हम सही रास्ता चुन लें या फिर कठिनाइयाँ हमारा रास्ता चुन लें। बिल्कुल बात सही है साथियों, जिस प्रकार आप लोगों ने छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर बनने के लिए अपना रास्ता चुना, एक सही रास्ता चुना और उसके लिए आप बिल्कुल अपनी निरंतरता इसी प्रकार बनाए हुए हैं, तो ये बात बिल्कुल सही है कि आपका रास्ता दो प्रकार का होता है, एक सही और गलत, और आप लोगों ने सही माध्यम चुन लिया है तो इसके लिए मैं आप लोग को सलाम कहना चाहूँगा। और जो है इसी प्रकार अपनी निरंतरता बरकरार रखें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी बच्चे जो कि आपका कोचिंग पढ़ने नहीं आ पाते हैं वो उनसे जो है इससे लाभान्वित हो सकें। क्लियर? आइए अब अपना सत्र प्रारंभ करते हैं। तो छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर के कोर्स में के बारे में मैंने बताया है, जो बच्चा पहली बार इसे देख रहा है वो जाके पहला वीडियो ज़रूर देखे ताकि उसे क्लियर हो सके कि पांच चरण में पेपर होने वाला है और मेजरमेंट कंप्लीट हो गया, प्री का जो है आपका एग्जाम होगा, तो उसे वो बेहतर तरीके से करे। और छत्तीसगढ़ आपका सब इंस्पेक्टर के लिए Competition Community ने जो आपका 25 जुलाई से 25 अगस्त तक के जो सेगमेंट स्टार्ट किया है स्मार्ट स्टडी वे पे और क्विक रिवीजन फॉर्मेट में, तो उसे ज़रूर अटेंड करे ताकि वो अपना पोर्शन बेहतर तरीके से कंप्लीट कर सके प्रीलिम्स का और वो पेपर में परफॉर्म करके अपने लक्ष्य की प्राप्ति कर सके। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। तो साथियों हम क्या पढ़ रहे हैं, भारतीय भूगोल। और भारतीय भूगोल में हम देखने वाले हैं आज नदी के बारे में। इससे पहले क्या क्या पढ़ा है हमने, पहले देखे भारत का भौगोलिक स्थिति एवं विस्तार, उसके बाद हमने देखा कि भारत में आपका पर्वतीय स्थिति हिमालय के बारे में चर्चा हुई, उसके बाद जो है दूसरे वीडियो में हमने बाकी पहाड़ियों के बारे में थोड़ा थोड़ा चर्चा किया, ठीक है, जितना इंपॉर्टेंस है प्रीलिम्स के अकॉर्डिंग। अब जो है आपका ये हो गया। अब जो है हम क्या करेंगे, अब उसके बाद हमने देखा मानसून, मानसून देखा, मानसून के बाद वनस्पति देखा, मानसून आया, वर्षा हुई, और वर्षा हुई तो क्या बहेगी, नदी बहेगी, तो नदी बहेगी तो इसीलिए याद रखिएगा साथियों आज हम पढ़ने वाले हैं नदी अपवाह तंत्र, जिसमें हम देखेंगे उत्तर भारत एवं दक्षिण भारत की नदियों के बारे में सारा उल्लेख, और जो है इंपॉर्टेंट थॉट्स जो होंगे उसे हम अपने दिमाग में सेट करते जाएंगे। तो यहाँ हंड्रेड परसेंट कंसंट्रेशन के साथ बैठना है और साथ में मैप लेके भी बैठना है ताकि मैपिंग कर सको। क्लियर? भूगोल हमेशा मैप से पढ़ा जाता है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। ये तो ये हमारे भारत महोदय हैं।
आइए प्रश्न इसके द्वारा हम सारा चीज क्लियर करते जाएंगे। ठीक, तो भारत की सबसे लंबी नदी है, भारत की सबसे लंबी नदी है, ऑप्शन दी है ब्रह्मपुत्र नदी, गंगा नदी, गोदावरी नदी, सिंधु नदी। ठीक है, लेकिन याद रखिएगा ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई है गंगा नदी से ज़्यादा और आपका सिंधु नदी एक परिप्रेक्ष्य में जो है वो गंगा नदी से थोड़ी लंबी ही है। लेकिन भारत की जब सबसे लंबी नदी पूछेगा तो याद रखिएगा साथियों, भारत की सबसे लंबी नदी है आपका गंगा नदी, और गंगा नदी की लंबाई है 2525 किलोमीटर। कितनी लंबाई है? 2525 किलोमीटर। अब इसी प्रकार जो है आपका ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में जाने, आंसर इसका क्या होगा? गंगा नदी। ठीक है, आंसर क्या होगा? गंगा नदी। ब्रह्मपुत्र बारे ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में चर्चा करें तो ब्रह्मपुत्र नदी भी भारत में बहती है, और भारत में बहती है तो याद रखिएगा साथियों ये जो है इसके बारे में भी इसके बारे में जो आपका विशेषताएं हैं उसे भी देख लेते हैं कि तिब्बत में इसे जो है आपका यारलुंग सांगपो के नाम से जाना जाता है। किसे? ब्रह्मपुत्र नदी को। ठीक है, सिंधु नदी, सिंधु नदी जो है भारत हिमालय नदी के अंतर्गत आता है, और सिंधु नदी जो है आपका इसकी पांच सहायक, चार सहायक, पांच सहायक नदी जो है उसके बारे में हमेशा पूछता है, तो कोडिंग करके पढ़ेंगे इसे। देन गोदावरी नदी, तो गोदावरी नदी याद रखना है साथियों कि दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी जो कि 1465 किलोमीटर में है, जिसे दक्षिण की गंगा भी कहा जाता है, तो गोदावरी नदी है। तो इस ऑप्शन में अपने को क्या लेना है? गंगा नदी भारत की सबसे लंबी नदी, पूछा हुआ प्रश्न है व्यापम में। क्लियर, अगले बढ़े। अब देखो भाई यहाँ दिख रहे हैं महोदय सिंधु नदी, ठीक है, ये दो यहाँ दिख रहा है लेकिन नहीं, मानसरोवर झील से ही निकलेगी, देन उसके बाद जो है आगे में पाकिस्तान की ओर बढ़ जाएगी। क्लियर, तो इसकी सहायक नदियों से पूछता है, तो इसका अगर देखा जाए दक्षिण से उत्तर की अगर स्थिति देखें तो आपका साउथ यहाँ ले लेते हैं और नॉर्थ यहाँ, मतलब कि दक्षिण और उत्तर। तो प्रश्न घुमा के पूछेगा साथियों, इसीलिए जो है टिपिकल पोर्शन पहले रख रहा हूँ। अगर ये कोड याद रखें कि एस बी आर और ये सी जे आई, ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया वाला नहीं है ना, ठीक, तो क्या हो जाएगा? सतलज, ब्यास, रावी, चिनाब, झेलम, इंडस, ये क्रम पूछता है। अगर पूछ दिया नॉर्थ से साउथ तो नॉर्थ से साउथ क्या हो जाएगा आपका? आपका इंडस, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज, इसे याद रखना जरूरी है। ठीक है, परीक्षा के आप, अपने क्या प्रीलिम्स के अकॉर्डिंग, तो इस प्रकार से आपको सिंधु नदी के बारे में याद रखना अनिवार्य है। उसके बाद जो है आपका मानसरोवर झील के पास से ही निकलता है आपका कौन सा? ब्रह्मपुत्र नदी। ठीक है, तिब्बत में इसे क्या कहते हैं? यारलुंग सांगपो। ठीक, तो ये जो है आपका कहाँ है? बांग्लादेश। तो ये तिब्बत मतलब भारत और बांग्लादेश में बहती है। ठीक, तो ये सेंस लगाना है। उसी प्रकार गंगा नदी देखें तो भारत की सबसे लंबी नदी, आगे में इसके बारे में और चर्चा होगी, ये दोनों मिल जाते हैं भाई, है ना। ठीक, ये थोड़ा सा यहाँ त्रुटि हो गई है। क्लियर है, आगे बढ़े।
स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा उसका, ताकि जो है सारी नदियों के बारे में एक बार मंथन कर सके। ये है गंगा नदी अपवाह तंत्र का क्षेत्र। गंगा नदी की सबसे लंबी सहायक नदी बोलेंगे तो यमुना नदी, और यमुना नदी की सहायक नदी चंबल, सिंध, बेतवा, केन याद रखना है। तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं और इसी क्रम से जो याद करें प्रश्न आपने को देखने को मिलेगा। तो एक स्मार्ट स्टडी वे पे इसे क्या करना है, स्क्रीनशॉट लेके एक बार मंथन जरूर करिएगा ताकि दिमाग में सारा चीज़ सेट हो सके और पेपर हॉल में जब हम बैठे तो सारा प्रेशर रिलीज हो जाए। क्लियर? आगे बढ़े, ठीक, इसे देखेंगे आगे में। पहले ये देखें, बांग्लादेश में गंगा नदी को पुकारा जाता है। बांग्लादेश में क्या कहा जाता है भाई गंगा नदी को? ये है ना जोरदार चीज। चलो देखें, मेघना, पद्मा, भागीरथी या महागंगा। याद रखिएगा बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा नाम से पुकारा जाता है। अब इसको कंसेप्ट हम समझते हैं। आइए, कहाँ गए नक्शे महोदय? ये रहे नक्शे महोदय। इसे मिटाल दूं, ठीक, इसे मिटालना नहीं है भाई, Pdf देना है आप लोगों को। तो एक नक्शा और होगा, ये नक्शा ले लेते हैं या उसी नक्शे पे चर्चा कर लेते हैं भाई, क्या दिक्कत है, मिटालना क्या है। देखो भाई, ये रही ब्रह्मपुत्र नदी, ये यहाँ से आई और आपका बांग्लादेश एंट्री हुई। तो ये वाला जो क्षेत्र है आपका, कहाँ, ये वाला जो क्षेत्र है यहाँ इसको ब्रह्मपुत्र नदी को याद रखना है साथियों। ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में कहा जाता है जमुना नदी। क्या कहा जाता है? जमुना। और गंगा नदी को जो है यहाँ से आएगी और ये जो वाला क्षेत्र, जो इसका बचा हुआ क्षेत्र यहाँ दिखाई देगा, ये वाला, ये तो ब्रह्मपुत्र नदी है, ये कहलाएगा आपका पद्मा। और पद्मा और आपका जो ये दिखाई दे रहे हैं गंगा नदी, जहाँ मिलते हैं उस जगह को कहा जाता है मेघना। तो यहाँ ऑप्शन में मेघना भी दिखाई देगा, तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। कहाँ गए प्रश्न महोदय? ये भारत में, बांग्लादेश में, सॉरी बांग्लादेश में गंगा नदी को पुकारा जाता है पद्मा नाम से, और गंगा न, पद्मा नदी और आपका जमुना नदी के संगम को मेघना कहा जाता है। और भागीरथी के बारे में हम विशेषता पढ़ेंगे, आगे देखते हैं। आइए, दरअसल भागीरथी और अलकनंदा नदी दोनों के संगम से गंगा नदी का उद्गम होता है। तो आइए देखें, वो उसको क्लियर करवाऊंगा सारा चीज़, लेकिन सब स्टेप बाय स्टेप एक स्मार्ट स्टडी फॉर्मेट में। सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां, तो सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां हैं ब्रह्मपुत्र नदी और गंगा नदी। गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी ये दोनों मिलके सुंदरवन का डेल्टा बनाते हैं। आइए नक्शे महोदय में देखें, ये दिख रहा है साथियों, ये वाला क्षेत्र पूरा पश्चिम बंगाल वाला, ये सुंदरवन का डेल्टा वाला क्षेत्र है। और ये डेल्टा तो कौन बनाएगी? ब्रह्मपुत्र नदी इधर से आएगी और यहाँ से आएगी आपका कौन? गंगा नदी, और सुंदरवन का डेल्टा बनाएगी। बंगाल टाइगर याद रख रहे हैं, यहाँ मिलेंगे, और मैंग्रोव वन यहाँ मिलते हैं। क्लियर? आगे बढ़े, अगला है भाई, हाँ अब देखो समझने वाली बात, निम्नलिखित कथनों को परीक्षण करें, परीक्षण करते हैं, फिर उसके बाद हम देखेंगे नीचे दिए गुट में सही उत्तर चुने। क्लियर? तो आओ देखो, तो यहाँ दिख रहा है देवप्रयाग अलकनंदा एवं भागीरथी नदी के संगम पे है। बिल्कुल सही बात है, जहाँ अलकनंदा नदी और भागीरथी नदी मिलते हैं एक जगह पे, उसी क्षेत्र को कहा जाता है आपका देवप्रयाग। तो मैं इसको समझाता हूँ, ये सही होगा। रुद्रप्रयाग अलकनंदा एवं मंदाकिनी नदी के संगम पे स्थित है, that is right answer. Rudraprayag जो है वो आपका अलकनंदा और मंदाकिनी नदी के बीच में ही है। एक बार देख रहा था सही, हाँ बिल्कुल सही है। क्लियर। अलकनंदा नदी बद्रीनाथ से बहती है, बिल्कुल सही बात है कि अलकनंदा नदी जो है वो बद्रीनाथ से ही बहती है। क्लियर है ये। केदारनाथ आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित सबसे बड़ी पीठ है, पीठ के रूप में मानी जाती है, ये बिल्कुल गलत है, केदारनाथ नाम का पीठ है ही नहीं। ऑप्शन में बताइए, सॉरी आपका कमेंट में बताइएगा कि कौन से चार धाम है और किस शहर में स्थित है। क्लियर, ठीक है। साथ में स्मार्ट स्टडी वे पे चलेंगे, है ना। तो मैं बता दूं, एक है आपका उड़ीसा में, एक है आपका गुजरात में, एक है उत्तराखंड में और एक है तमिलनाडु में। अब ये तो बता दीजिएगा कि कौन कौन से धाम है। क्लियर। अब क्या हो गया इसका आंसर, ये तो गलत हो गया, केदारनाथ तो है, धाम ही नहीं है कुछ ना। तो ए बी और सी, ए बी और सी ये प्रश्न का ऑप्शन गलत है। तो आइए देख लेते हैं, हमें इसमें बांट लेते हैं। ये हो गया एक, ये हो गया दो और ये हो गया तीन। तो एक दो तीन सही होगा, तो एक दो तीन ए ऑप्शन सही होगा, बाकी चौथा जो है गलत हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा साथियों आंसर। अब जो है इसको मैं उठाता हूं और आप लोगों को समझाता हूं। देवप्रयाग अलकनंदा एवं भागीरथी के संगम पर स्थित है, तो बिल्कुल सही बात है। ये रहे देवप्रयाग, कहाँ दिखेगा देवप्रयाग, ये रहे देवप्रयाग। और याद रखिएगा साथियों कि ये अलकनंदा नदी कहाँ से आ रही है, यहाँ दिख रही है आपको अलकनंदा नदी। ये गहराई के अनुसार ये क्षेत्र अपने पास करती है, जबकि धौली गंगा नदी इधर आती है और बद्रीनाथ से अलकनंदा निकलेगी और आपका ये यहाँ तक के आएगी। फिर उसके बाद ये भी जो है अलकनंदा नदी कहलाएगी, ये भी अलकनंदा नदी कहलाएगी, ये भी अलकनंदा नदी कहलाएगी, ये भी अलकनंदा कहलाएगी और यहाँ भागीरथी और आपका अलकनंदा के संगम में क्या कहलाता है, देवप्रयाग कहलाता है। अब इसका कंसेप्ट बता रहा हूँ, आइए <laughs> देखो साथियों, गहराई के अनुसार माना मापा जाता है किसी भी नदी का नाम। तो अलकनंदा की गहराई ही जो है आगे में बढ़ते बढ़ते जो है वो जीत जाती है। एक प्रकार से समझें कि अलकनंदा की गहराई ही जो है आगे में अलकनंदा नदी को बहाती है। तो धौली गंगा जो है पहले आती है और बद्रीनाथ और अलक बस आपका धौली गंगा आती है जो कि विष्णु प्रयाग में, कहाँ, विष्णु प्रयाग में अलकनंदा के साथ मिलके आपका अलकनंदा नदी का आगे में विस्तार करती है। फिर उसके बाद नंद प्रयाग मिलेगा, नंद प्रयाग नंदाकिनी नदी और अलकनंदा नदी के, के, के आपके संगम को कहा जाता है। संगम बता रहा हूँ ना, संगम याद रखना जरूरी है। तो अलकनंदा नदी और नंदाकिनी नदी के संगम में क्या है, नंद प्रयाग।
फिर अलकनंदा नदी और पिंडार नदी के बीच में मतलब संगम में मिलेगा कर्णप्रयाग। क्लियर। फिर उसके बाद यहाँ देखो ये अलकनंदा नदी फिर बही, तो अलकनंदा नदी और मंदाकिनी नदी के न, आपका संगम को क्या कहा जाएगा? रुद्रप्रयाग। और भागीरथी और अलकनंदा नदी के संगम स्थल को कहा जाएगा देवप्रयाग। मतलब अलकनंदा नदी का ही वर्चस्व पूरा आखिरी तक के जाता है और भागीरथी में मिलके, भागीरथी नदी के साथ मिलके कहाँ आपका देवप्रयाग में गंगा नदी का निर्माण होता है। क्लियर। तो आपका ये आप इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अच्छी तरह से समझ सकते हैं इसे। क्लियर। कहाँ गया भैया ऑप्शन? तो आपका ये सही हुआ। रुद्रप्रयाग में अलकनंदा एवं मंदाकिनी नदी के संगम पर अवस्थित है, बिल्कुल सही है। रुद्रप्रयाग कहाँ है? अलकनंदा और मंदाकिनी। देखो भाई ऑप्शन कहाँ गया हमारा रुद्रप्रयाग कहाँ है? ओहो फिर से प्रश्न निकाल लिया क्या, सॉरी। रुद्रप्रयाग कहाँ है महोदय? रुद्रप्रयाग अलकनंदा नदी और मंदाकिनी नदी, जो अलकनंदा मंदाकिनी नदी केदारनाथ से निकलेगी, अलकनंदा नदी और रुद्रप्रयाग आपका मंदाकिनी नदी में रुद्रप्रयाग बनेगा। क्लियर। ठीक, अगला देखें, अगला देखते हैं अलकनंदा नदी बद्रीनाथ से निकलती है। आओ भाई अलकनंदा नदी को बद्रीनाथ से ही निकाल दें। ये रहा बद्रीनाथ और ये अलकनंदा नदी। क्लियर है? तो यही बता रहा था प्रश्न में, तो इस प्रकार से याद रखना है इसे। क्लियर। आगे बढ़े। अगला है साथियों, मंदाकिनी नदी किस जल प्रवाह अथवा मुख्य नदी से संबंधित है? तो किस नदी से मुख्य नदी से संबंधित है अभी बताया हूं आपका, कलर चेंज कर लें भाई, आपका अलकनंदा नदी से। तो ऑप्शन ए ये है, बी ये है और सी ये है और डी ये है। थोड़ा टाइपिंग में मिस्टेक हो गया है, तो आंसर क्या हो जाएगा? अलकनंदा नदी। क्लियर है? फिर क्लियर कर दूं, मंदाकिनी नदी कहाँ गई? मंदाकिनी नदी, ये मंदाकिनी नदी और ये अलकनंदा अपनी गहराई के अनुसार आगे बढ़ रही है, तो मंदाकिनी नदी अलकनंदा नदी का ही भाग है। ठीक है, मतलब प्रवाह क्षेत्र के अंतर्गत आता है। ठीक, आगे बढ़े। भागीरथी नदी निकलती है। भागीरथी नदी कहाँ से निकलेगी? आओ फिर से दिखाता हूँ नक्शा। ये रहा नक्शा। कहाँ है भाई भागीरथी नदी? गंगोत्री से निकलेगी। क्लियर। तो हर एक चीज का क्या कर सकते हैं आप, इससे चयन कर सकते हैं। तो ये चार्ट और ये मैप और ये नक्शा आप लोग को याद होना अनिवार्य है। क्लियर। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इसका। कहाँ से निकलती है? गंगोत्री से निकलती है। क्लियर। आगे बढ़े। अगला है, निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ भागीरथी और अलकनंदा नदियां मिलती है? तुरंत लगाओ, भागीरथी और अलकनंदा अभी पढ़े हैं, कहाँ मिलेगी? देवप्रयाग में मिलेंगे। कहाँ मिलेंगे? देवप्रयाग में मिलेंगे। ये देखो भाई, फिर से दिखा रहा हूं ना आपका देवप्रयाग, अलकनंदा, भागीरथी नदी। इसी प्रश्न को, ये सारा क्वेश्चन जितना भी करा रहा हूं आप लोग को, सब व्यापम और जो है वनडे एग्जाम में पूछा है। तो भागीरथी, अलकनंदा, देवप्रयाग। क्लियर। बार बार रिवाइज हो रहा है ना।
ठीक, आगे बढ़े। यमुना नदी की निम्नलिखित सहायक नदियों पर विचार कीजिए और उन्हें पश्चिम से पूर्व की ओर जमाएं। देखो सबसे अगर पहले देखें पश्चिम से पूर्व देखते हैं ना, दिमाग लगा के बनाना है तुरंत। कहाँ से? पश्चिम से पूर्व। तो ये हो जाएगा आपका पश्चिम मतलब वेस्ट, और ये हो जाएगा ईस्ट। अब यहाँ से आपको जोड़ना है, ठीक। तो सबसे पहले मैं जानता हूँ कि आपका कौन सा नदी रहेगा, चंबल नदी, ठीक है। कौन सा नदी? चंबल नदी। तो आपका ऑप्शन फिर से गलत है, प्रश्न में थोड़ा त्रुटि है, तो मैं बार बार बताता हूँ, पहले ऑप्शन ले लो। ये हो गया मेरा एक, ठीक, ये हो गया दो, ये हो गया तीन, ये हो गया चार, ठीक है। तो पहले चार लूँगा मैं, तो चार ऑप्शन में कहाँ है? ये रहा चंबल नदी। आओ भाई इसका क्लियरेंस कर लें, आपको आपको तुरंत याद हो जाएगा ऑप्शन देखने से पहले। कहाँ गए भैया? ये रहे यमुना नदी, ये यमुना नदी दिख रही है। अब यमुना नदी में सबसे पहले क्या दिखी? पश्चिम में चंबल, फिर सिंध, फिर बेतवा, फिर केन, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है, चंबल, सिंध, बेतवा और केन। और यहाँ जो है ऑप्शन में आपको वही मिलेगा। कहाँ गए महोदय, कहाँ गए महोदय? ये रहा आपका चंबल, फिर उसका सिंध, ये सिंध नहीं होगा, क्या होगा? सिंध होगा, है ना। गलती है, मिस टाइपिंग, क्षमा चाहूँगा। वन क्या हो जाएगा आपका? बेतवा, और आपका केन टू हो गया। क्लियर? ये थ्री होगा भाई, है ना, ये थ्री और ये टू लिया गया है ऑप्शन, ठीक है। त्रुटि मिस्टेक कर दी, मतलब जो कोई भी गलती हुआ है उसमें मेंशन कर दिया हूँ। तो ये क्या है आपका दो और ये आपका तीन, तो क्या हो जाएगा चार तीन एक दो, ऑप्शन आपका ए होगा। क्लियर? आगे बढ़े। निम्नलिखित में से किस नदी का जल ग्रहण क्षेत्र सर्वाधिक है? याद रखिएगा गंगा नदी की सहायक नदी सोन नदी का गल जल ग्रहण क्षेत्र जो है सर्वाधिक है। वैसे ही आपका कृष्णा नदी दक्षिण भारत में उसका जल ग्रहण क्षेत्र ज्यादा है सबसे। क्लियर? आगे बढ़े। मोरीबन डेल्टा निम्नलिखित में से किन डेल्टा का एक उपविभाग है? याद रखिएगा साथियों, गंगा नदी और यमुना नदी, सॉरी गंगा नदी और आपका ब्रह्मपुत्र नदी, क्षमा चाहूंगा, गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी जो है ये डेल्टा का निर्माण करती है और उन्हीं डेल्टा में जो है आपसे का संबंधित है कौन आपका आ, मतलब ये मोरीबन डेल्टा जो कि आपका बंगाल का डेल्टा के अंतर्गत आती है। क्लियर? आगे बढ़े। ये रहा आपका ये क्षेत्र जो है मोरीबन, न्यू मोर द्वीप, न्यू मोर द्वीप का बारे में बताया था ना आपको, ठीक है, जो आपका ब्रह्मपुत्र नदी और गंगा नदी के संगम से बना है और बंगाल और सॉरी आपका यार बंगाल नहीं, बांग्लादेश और आपका इंडिया के बीच में इसका विवाद है। क्लियर? आगे बढ़े। अगला प्रश्न है, प्रायद्वीपीय भारत की सभी प्रमुख नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती है, परंतु नर्मदा तथा तापी नदियां अरब सागर में गिरती गिरती है। सही है, ठीक है। सभी नदियां तो नहीं कहा जा सकता, प्रमुख नदियां कहा है, हाँ ठीक है, प्रमुख नदियां के अनुसार सही है, ठीक। नर्मदा और तापी नदियां विभ्रंश घाटी से होकर बहती, बिल्कुल सही है। तो इसका भी ऑप्शन क्या होगा? ए ही होगा, मतलब ए और आप अधिकतर यही होता है ना, ऑप्शन में दिखेगा आप लोगों को, ठीक। वन डे एग्जाम का है ये क्वेश्चन, तो ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या करता है, बिल्कुल सही।
आगे बढ़े, निम्नलिखित में से कौन सी घाटी भ्रंश घाटी से होकर प्रभावित होती है? फिर से भ्रंश घाटी, भ्रंश घाटी क्यों बोला जा रहा है कि याद रखिएगा साथियों, जो भी नदी, अगर एक सेंस लगाना है ना, <clears throat> आओ नक्शे की ओर चलते हैं। ये रहे नक्शे महोदय। तो आपको जितनी भी नदी जो है वो पूर्व की ओर बहते हुए दिखाई दे रही है वो डेल्टा का निर्माण करती है, और डेल्टा के बारे में मैंने व्याख्या किया, तो डेल्टा का मतलब ये होता है। लेकिन आपका जितना भी पश्चिम की ओर बहती है नदियाँ वो जो है आपका भ्रंश घाटियों में बहती है, मतलब बहती है, मतलब कि आपका चट्टानों के बीच से होकर बहती है। तो <clears throat> इसकी ये विशेषता है। और अधिकतर जो है प्रश्न नर्मदा, ताप्ती, लूनी, माही इसी से पूछा जाता है, ठीक, कि पश्चिम में और, और बहने वाली नदी कौन सी है और पूर्व में की ओर बहने वाली नदी है। तो इस प्रकार आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और जो है आप क्या कर सकते हैं, याद रख सकते हैं सारी चीज़ों को। तो हम अपने आते हैं प्रश्न की ओर। कहाँ गए प्रश्न महोदय? ये रहा। तो निम्नलिखित में से कौन सी, आ, कौन सी घाटी, घाटी नहीं होगा भाई, है ना, ये नदी होगा। भ्रंश घाटी से होकर बह प्रवाहित होती है, तो आपका कौन सी नदी प्रवाहित होती है? तापी, कृष्णा, महानदी, गोदावरी। तो ये तो पूर्व की ओर बह, आपका बहने वाली नदियां हैं, लेकिन ये पश्चिम में होने वाली नदियां हैं। तो सीधा सेंस कहाँ लेके जाना है भैया, कि ये आपका रिफ्ट घाटी या भ्रंश घाटी से होकर गुजरती है। ठीक, आगे बढ़े। कौन सी नदी रिफ्ट या भ्रंश घाटी द्रोणी से जो है आपका होकर गुजरती है? क्लियर, नर्मदा नदी। गंगा नदी डेल्टा बनाएगी, ब्रह्मपुत्र नदी भी बनाएगी, कृष्णा नदी दक्षिण में डेल्टा बनाएगी। तो इसे याद रखना है। इस प्रकार से प्रश्न विविधतात्मक रूप से पूछा जा सकता है। क्लियर, आगे बढ़े, आइए। भारत की निम्नलिखित नदियों में कौन सी पश्चिम घाट से नहीं निकलती? सुनो ना, ये प्रश्न जो है ना कम से कम वन डे एग्जाम में लगभग बार दस बार दोहरा दिया होगा, ठीक है। और ये इसका नाम है जो आपका ताप्ती नदी। क्या पूछ रहा है? पश्चिमी घाट से नहीं निकलती। और ताप्ती नदी का उद्गम स्थल है सतपुड़ा के घने जंगल, बड़े अनमने जंगल, ठीक है। मतलब सतपुड़ा क्षेत्र से, मध्य प्रदेश से ही निकलती है और जाके भ्रंश घाटी होते हुए, द्रोणी से होते हुए आपका अरब सागर में जाके मिल जाती है। क्लियर, आगे बढ़े। कावेरी नदी का उद्गम है, कावेरी नदम, नदी का उद्गम ब्रह्मगिरी की पहाड़ी, क्या है आपका? ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से कावेरी नदी निकलती है। क्लियर, आगे बढ़े, आइए। निम्नलिखित नदियों में से किसको दक्षिण की गंगा कहा जाता है? मैंने बताया है आप लोगों की गोदावरी नदी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है, जो कि चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। तो वो क्या कहलाएगा आंसर इसका? दक्षिण की <coughs> गंगा, सॉरी। क्लियर है, आगे बढ़े। नीचे चार नदियां के नाम दिए हुए हैं, लंबाई के दृष्टिकोण से इन नदियों का घटता हुआ क्रम सबसे लंबे के आरंभ करके सबसे छोटी तक के क्या होगी? ओके ठीक है भाई, देख लेते हैं कौन कौन सी है। महानदी, कृष्णा, गोदावरी, नर्मदा। तो मुझे तो मालूम है गोदावरी नदी जो है वो गंगा के बाद सबसे लंबी नदी है भारत में। तो पहला ऑप्शन होगा तीन, दिख रहा है? देखो भाई, इस प्रकार से भी प्रश्नों को बनाना है, आपको आंसर मिल गया। देख सकते हैं दूसरे नंबर में कौन है, आपका कृष्णा, दिख रहा है ना। फिर उसके बाद क्या है ना, आपकी नर्मदा होगी, ठीक, नर्मदा, फिर उसके बाद महानदी, तो ये उसका ऑप्शन हो जाएगा। तो इस प्रकार से एक स्मार्ट वे पे प्रश्न बनाना भी हमारे लिए अनिवार्य है। क्लियर? आगे बढ़े। निम्नलिखित में कौन सी नदी एस्चुरी नहीं बनाती है? ओके ठीक है, नहीं बनाती है, देख लेते हैं। नर्मदा बनाती है, ताप्ती बनाती है, मांडवी भी बनाती है। लेकिन याद रखिएगा सर, ये मांडवी जो है गोवा शहर इसके तट पे स्थित है ना, अभी बनाएंगे उससे क्वेश्चन। तो महानदी जो है आपका क्या नहीं बनाती, एस्चुरी नहीं बनाती। तो इस प्रकार से भी प्रश्न पूछा गया है, तो बिल्कुल याद रखिएगा, स्मार्ट वे पे जाइएगा कि सिर्फ डेल्टा नहीं बनता है तो एस्चुरी भी बनता है प्रश्न के अनुसार। तो क्या है आपका, महानदी नहीं बनाती, बाकी नदियां बनाती हैं। क्लियर? आगे बढ़े। अगला है, प्रायद्वीपीय भारत के में सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो प्रायद्वीपीय भारत में सबसे लंबी नदी, बार बार बता रहा हूं, कौन सी नदी है आपका, गोदावरी नदी, जो कि चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। और भारत बूढ़ी गंगा, सॉरी आपका भारत की गंगा कहा जाता है, दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। क्लियर? आगे बढ़े। पणजी गोवा किस नदी पर अवस्थित है? तो याद रखिएगा साथियों, मांडवी नदी पर स्थित है। क्लियर? ये क्या हो गया भाई, बोर्ड महोदय नाराज रहते हैं। आगे बढ़े। अगला प्रश्न है, देखो यहां से प्रश्न देखने को मिलता है ना, तो एकदम तट पे शहर स्थित शहर या तट पे स्थित जो आपका स्थल है उसे याद रखना अनिवार्य है। निम्नलिखित में से कौन सा शहर गंगा नदी के तट पर स्थित नहीं है? तो देखो भाई देख लेते हैं। कानपुर है, पटना है, वाराणसी है, दिल्ली नहीं है। दिल्ली कौन से नदी के किनारे है? यमुना नदी के किनारे है। ठीक है, कौन से नदी के किनारे है? यमुना नदी के किनारे है। कौन? दिल्ली यमुना नदी के किनारे है। आगरा से भी प्रश्न पूछा जाता है। तो कानपुर पता होना चाहिए किसके शहर के ऊपर, गंगा के नदी के शहर के ऊपर है, यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। पटना कौन से शहर, कौन से नदी के तट पर स्थित है? तो आपका गंगा नदी के। वाराणसी कौन से नदी के तट पे है? तो गंगा नदी के, लेकिन दिल्ली नहीं है। दिल्ली किसके तट पे है? यमुना नदी के तट पे है। क्लियर? आगे बढ़े, आइए। आगरा किस नदी के किनारे स्थित है? आगरा बताओ, तुरंत आंसर लगाओ। आगरा जो है आपका यमुना नदी के तट पे स्थित है। क्लियर है? क्लियर? किसके? यमुना, यमुना नदी के तट पे स्थित है क्या आपका आगरा। क्लियर? आगे बढ़े। अगला है, अयोध्या किस नदी के तट पर इस अवस्थित है? अयोध्या क्या है? ईश्वर का निवास स्थान कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश की वर्तमान की राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल। ये छोटे छोटे तौर से याद रखना जरूरी है हमारे लिए ना, जीएस के पोर्शन में। आयो और आपका उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ है। ठीक, उसके बाद विधानसभा सीट कमेंट बॉक्स में आपका लोकसभा सीट, सॉरी लोकसभा सीट जो है कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। ठीक है, अभी क्या है आपका क्षेत्र है गृह मंत्रालय का और आपका मतलब तो ड्यूटी करते हैं ना भाई पुलिस लोग चुनाव वगैरह में, चुनाव संपन्न हुआ है पिछले गत वर्षों में, तो याद रखना है इसे, ठीक। तो क्या है आपका, अयोध्या किस नगर नदी के तट पर स्थित है? तो याद रखिएगा सरयू नदी के तट पे स्थित है। तुरंत याद रखो, अयोध्या कौन से नदी के तट पे स्थित है? तो सरयू नदी के तट पे है। क्लियर। गंगा नदी का पढ़ा और आपका यमुना नदी के बारे में भी पढ़ा। आगे बढ़े, आइए अगला, जमशेदपुर किस नदी के तट पर स्थित है? जमशेदपुर, याद रखिएगा साथियों, जमशेदपुर जो है अधिकतर बच्चे ऑप्शन लगा के आएंगे दामोदर नदी में, लेकिन याद रखिएगा स्वर्ण रेखा नदी के तट पे स्थित है, ठीक है। अब जमशेदपुर कहाँ है ये आप कमेंट बॉक्स में आंसर पर तुरंत बता रहा हूँ कि जो बोलता हूँ उसका आंसर जरूर दें, लिखते लिखते तुरंत जो है सर्च करके उसके याद रखिएगा कि जितने भी जो है टॉपिक्स लाए जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं रिलेट करते हैं अभी वर्तमान की स्थिति पे, क्योंकि एक स्मार्ट स्टडी वे पे पढ़ना है, क्विक रिवीजन फॉर्मेट में पढ़ना है, ताकि जो है हम सारी चीज़ों को रिलेट कर सकें, ठीक है। आगे बढ़े, आइए अगला, नासिक किस नदी के तट पे है? याद रखिएगा त्र्यंबक, त्र्यंबक की पहाड़ी से निकलती है आपकी गोदावरी नदी, और गोदावरी नदी के तट पे है आपका नासिक, जो कि महाराष्ट्र में है। तो गोदावरी नदी, भारत, मैंने गोदावरी नदी की बहुत विशेषता बार बार बता चुकी है आप लोगों को। क्लियर, आगे बढ़े। अगला, सूरत किस नदी के तट पर स्थित है? तो जो आपको मैंने बताया था मध्य प्रदेश से निकलती है ताप्ती नदी, कहाँ से? आपका सतपुड़ा रेंज से। तो तापी नदी किसके तट पे है? तापी नदी के तट पे क्या है? सूरत। और सूरत कहाँ है? गुजरात में, ठीक है। क्लियर, आगे बढ़े। अगला प्रश्न है हमारा, उज्जैन किस नदी के तट पर स्थित है? देखो भाई, उज्जैन जो है ना वो आपका किसके इस नदी के तट पर स्थित है? क्षिप्रा नदी के तट पे स्थित है। तो यहाँ से प्रश्न कम से कम दसों बार पूछ चुका है। क्लियर, वन डे एग्जाम का पोर्शन है ये, ठीक है। एसएससी में तो बता रहा हूँ हमेशा पूछा जाता है ये प्रश्न, क्षिप्रा नदी, क्षिप्रा के तट पे कौन सा शहर है? तो उज्जैन है। क्लियर, आगे बढ़े। उसके बाद है आपका जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर किस नदी के तट पर स्थित है? तो याद रखिएगा साथियों, जम्मू जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर, जिसको महाराज अशोक ने बनवाया था, ठीक है, का निर्माण कराया था, वो है आपका झेलम नदी के तट पर स्थित है। कौन? आपका श्रीनगर। क्लियर, याद रहेगा, ठीक। आगे बढ़े, आइए अगला प्रश्न है आपका, साबरमती नदी किस शहर के किनारे बहती है?
आंसर लगाओ, साबरमती के संत ने कर दिया कमाल। तो आपका अहमदाबाद, अहमदाबाद जो है आपका, इसके बाजू में बहती है आपका साबरमती नदी। तो इतना नदी के पोर्शन में पता होना हमारे लिए ज़रूरी है। और याद रखिएगा साथियों कि ये जो स्मार्ट स्टडी वे पे सेशन चल रहा है उसे जो है बिल्कुल बेहतर तरीके से रिवाइज करते जाएंगे, ठीक है। इसमें वो वन लाइनर फैक्ट्स आप लोग को दिया जा रहा है जो पिछली परीक्षाओं में पूछा गया प्रश्न है। सारा क्वेश्चन जो है पिछली कक्षाओं में, पिछली परीक्षाओं में पूछा गया प्रश्न है। तो आशा करता हूँ मेरी बातें आप लोग को समझ में आई होगी। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।